ओम। प्रिय विद्यार्थियों, आज हम सातवीं कक्षा की नैतिक शिक्षा पाठ एक ईश्वर स्तुति का अध्ययन करने जा रहे हैं। ईश स्तुति, ईश्वर का गुणगान। स्तुति का अर्थ होता है प्रशंसा या गुणगान करना। सत्ता तुम्हारी भगवान जग में समा रही है। हे ईश्वर, तुम्हारी सत्ता अर्थात शक्ति इस संसार के अंदर समा रही है, व्याप्त हो रही है। तेरी दया सुगंधी हर गुल से आ रही है। हे प्रभु, तेरी दया रूपी सुगंधी जो है वो संसार की बनाई हुई हर एक वस्तु से आ रही है। रवि, चंद्र और तारे तूने बनाए सारे, इन सब में ज्योति तेरी एक जगमगा रही है। हे प्रभु, आपने सूर्य, चंद्रमा और तारे इन सब की रचना की, इन सब में ज्योति तेरी एक जगमगा रही है। हे ईश्वर, इन सब के अंदर तेरा ही प्रकाश जो है वो प्रकाशित हो रहा है। विस्तृत वसुंधरा पर सागर बाहे तूने, सारी धरती पर, विस्तृत करते हुए सारी वसुंधरा करते हुए धरती पर या पृथ्वी पर बड़े बड़े विशाल सागर जो है तूने उनकी रचना की। तह जिनकी मोतियों से अब जगमगा रही है, जिनकी तह अर्थात जिनकी गहराई में तरह तरह के मोती, रत्न इत्यादि जो हैं वो जगमगा रहे हैं। दिन रात प्रातः संध्या मध्यान्ह भी बनाया। हे ईश्वर, आपने हम पर उपकार करते हुए जो है दिन रात प्रातः सायंकाल और दोपहर भी बनाया। हर ऋतु पलट पलट कर यौवन दिखा रही है। हे ईश्वर, आपने ऋतुओं की रचना भी की है और हर ऋतु जो है पलट पलट करके जो है दोबारा दोबारा आ करके जो है अपना रौद्र रूप दिखा रही है। कभी तेज गर्मी आ रही है, कभी ठिठुरने वाली ठंड आ रही है, कभी वर्षा ऋतु आ रही है, कभी सुहावना बसंत का मौसम आ रहा है। तो हर ऋतु जो है पलट पलट कर अपना, पलट पलट कर अपना रौद्र रूप दिखा रही है, युवा अवस्था को दिखा रही है। सुंदर सुगंधी वाले पुष्पों में रंग तेरा, हे परमपिता परमेश्वर, सुंदर सुगंधी वाले पुष्पों में रंग तेरा, जितने भी सुंदर सुगंधी वाले फूल हैं उन सब के अंदर तेरा ही रंग जो है वो भरा हुआ है। तेरा ही रंग भरा हुआ है। लाल, पीला, गुलाबी, सफ़ेद, ये सब जो है सुंदर फूलों के अंदर तेरा ही रंग भरा हुआ है। यह ध्यान फूल पत्ती तेरा दिला रही है और ये सुंदर रंगों वाली जो फूल की पत्तियाँ हैं वो सिर्फ़ तेरा ही ध्यान दिला रही हैं। तो दिला रही हैं। हे ब्रह्मा विश्वकर्ता, वर्णन हो तेरा कैसे? हे ज्ञान स्वरूप संसार को बनाने वाले ईश्वर, मैं तेरा वर्णन कैसे करूँ? क्योंकि तेरा वर्णन करने के लिए मेरे पास शब्द नहीं है। अर्थात शब्दों में तेरा वर्णन करने के लिए मैं असमर्थ असमर्थ हूँ। जल थल में तेरी महिमा ये ईश छा रही है। जल में भी और भूमि पर हे ईश्वर, सब जगह जो है वो तेरी ही महिमा व्याप्त हो रही है। भक्ति तुम्हारी भगवान क्यों कर हमें मिलेगी? हे ईश्वर, तुम्हारी भक्ति का मार्ग हमें कैसे मिलेगा? माया तुम्हारी स्वामी हमको भरमा रही है। हे प्रभु, तुम्हारी जो ये संसार की जो माया है, अर्थात संसार के भोग विलासों में, धन दौलतों के चक्र में पड़ करके मैं आपके भक्ति के मार्ग को भूल रहा हूँ, भटक रहा हूँ। देवी चरण शरण है, तुझसे यही विनय है, हो दूर वह अविद्या हमको भुला रही है। देवी चरण, ये कवि का नाम है देवी चरण। देवी चरण आपकी शरण में है, तुझसे यही विनय है। हे प्रभु, आपसे यही प्रार्थना है, हो दूर अविद्या हमको भुला रही है, मुझसे वह अविद्या अर्थात अज्ञान दूर हो जो आपके भक्ति के मार्ग की ओर लगने से हमें जो है वो भटका रही है, और जिससे हम आपके भक्ति के मार्ग की ओर अग्रसर नहीं हो पा रहे हैं। तो हे प्रभु, ऐसी जो अविद्या है, ऐसा जो अज्ञान है वो हमसे दूर हो। तो इस तरह ये इस पाठ का भावार्थ था। अब मैंने कुछ कठिन शब्दों के अर्थ जो हैं वो लिखे हुए हैं। रवि, रवि का अर्थ होता है सूर्य। विस्तृत, विस्तृत का अर्थ होता है सारी, विस्तृत का अर्थ हो गया सारी।
वसुंधरा पृथ्वी, मध्यान्ह दोपहर, यौवन युवावस्था, विश्वकर्ता संसार को बनाने वाला, थल भूमि, भ्रमा भटका। इसके प्रश्न प्रश्न एक, जग में किसकी सत्ता समाई हुई है? जग में ईश्वर की सत्ता समाई हुई है। प्रश्न नंबर दो, हर गुल से किस वस्तु की सुगंधी आ रही है? हर गुल से ईश्वर की दया रूपी वस्तु की सुगंधी आ रही है। प्रश्न नंबर तीन, प्रश्न नंबर तीन, भक्त ने भगवान से क्या विनय की है? भक्त ने भगवान से यह विनय की है कि वह विश्वकर्मा प्रभु हमें अपनी सच्ची भक्ति प्रदान करे और हमारी अविद्या दूर करे। तो प्रिय विद्यार्थियों, इस तरह से ये जो पाठ एक था इसका अभ्यास आप अपनी फेयर नोटबुक के अंदर इसको करेंगे। तो इसी के साथ आज की वीडियो में इतना ही। इति ओम शम, धन्यवाद।